Hi friends, welcome back to your channel useful tips and tricks for home. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ छिपकलियों को भगाने के बहुत ही बेहतरीन तरीके, जिसमें कोई केमिकल वगैरह हम बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करने वाले। घर में ही मौजूद कुछ चीज़ों से हम इस छिपकलियों को भगाएंगे जो फिर से आपके घर में बिल्कुल नहीं आएंगे। तो अगर आप भी इन छिपकलियों से परेशान हो चुके हैं, इन छिपकलियों को हमेशा के लिए आपके घर से दूर भगाना चाहते हो, तो इसके लिए कोई भी केमिकल वगैरह बिल्कुल इस्तेमाल न करें। किचन में ही मौजूद प्याज और लहसुन की हेल्प से आज हम एक होममेड सॉल्यूशन बनाएंगे, जिसके स्प्रे करने से ये छिपकलियाँ आपके घर का रास्ता ही भूल जाएंगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं। सबसे पहले इसके ऊपर का छिलका निकाल कर इसे थोड़े बड़े टुकड़ों में काट कर इस मिक्सी जार में हम डाल देंगे। दो छोटे साइज़ के प्याज या फिर एक बड़े साइज़ का प्याज आप यहाँ पर ले लें। इस स्प्रे को आप एक बार ही बनाकर महीनों तक यूज़ कर सकते हो। इसके लिए एक ही बार में हम ज़्यादा क्वांटिटी में इस स्प्रे को बनाकर रख देंगे। दो छोटे प्याज के साथ साथ दो लहसुन के बंच भी मैंने यहाँ पर ले लिए हैं। इसे भी मैं थोड़े बड़े साइज़ में कट करके इस मिक्सी जार में ऐड कर रही हूँ। इसी के साथ साथ हमें लेना है दो लौंग और दो काली मिर्च, जिसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है, काफ़ी तीखे ये होते हैं। इसका भी इस्तेमाल हम इसमें करेंगे। तो दो लौंग और दो काली मिर्च डालने के बाद थोड़ा पानी मिलाकर हम इसकी फाइन पेस्ट बना लेंगे। इस पेस्ट में थोड़ा सा पानी मिलाकर इसे पतला बना लें ताकि इसे हम अच्छी तरीके से छान पाए। तो इस छन्नी की हेल्प से इसे हम अच्छी तरीके से छान लेंगे। इसका सिर्फ पानी ही हमें इस्तेमाल करना है। तो ये जो भी प्याज, लहसुन और काली मिर्च लौंग का पेस्ट बनाकर हमें इसमें से पानी सेपरेट कर लिया है। इसी पानी को अब हम भरेंगे किसी स्प्रे बॉटल में। अब इस स्प्रे का इस्तेमाल आप वहाँ पर करें जहाँ पर आपको हमेशा लगता है कि छिपकलियाँ आती जाती रहती है, किचन हो या फिर आपकी गैलरी हो या फिर कोई स्टोर रूम वगैरह क्यों ना हो, जहाँ पर भी छिपकलियाँ आती है वहाँ पर आप इस स्प्रे को ज़रूर स्प्रे करें, जिसमें हमने प्याज, लहसुन, लौंग और काली मिर्च का इस्तेमाल किया है, जिसकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है और इसी के कारण जहाँ पर भी आप इसे स्प्रे करोगे वहाँ पर छिपकलियाँ बिल्कुल नहीं आएंगी। अगर आपके किचन में कहीं किचन काउंटर के आसपास, फ्रिज के पीछे वगैरह छिपकलियाँ आती रहती है और ये छिपकली आपके खाने में जाकर आपका खाना जहरीला ना बनाए, इसके लिए भी आप बहुत ही बढ़िया ये ट्रिक यूज़ कर सकते हो। इसके लिए भी हमें प्याज ही लेना है। सबसे पहले प्याज को काट कर इसके ऊपर का छिलका हमें निकाल लेना है। छिलका निकालने के बाद प्याज की जो कलियाँ है इसे हमें सेपरेट कर लेना है। फिर सुई धागे की हेल्प से इस प्याज की कलियों का एक छोटा सा हार बना लेना है, जैसे कि फूलों का हार हम छोटा सा बना लेते हैं, बिल्कुल वैसे ही प्याज का ये छोटा सा हार हम बना लेंगे और इस प्याज के हार को आप लगा ले आपके गैस स्टोव के आसपास, फ्रिज के पीछे या फिर किचन काउंटर के आसपास, जहाँ पर आपको लगता है कि बिल्कुल भी छिपकली ना आए तो वहाँ पर आप इस हार को लगा कर रख दें। तो ये प्याज है तो प्याज की जो स्मेल होती है काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है। तो प्याज के इस स्ट्रॉन्ग स्मेल के कारण ही आप देखोगे आपके किचन में, किचन काउंटर के आसपास, गैस पर के आसपास बिल्कुल भी छिपकली नहीं आएगी। तो प्याज की ये ट्रिक भी आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें। अगर घर के किसी कोने में आपको छिपकली दिखे और इसे दूर भगाने के लिए कोई सोल्यूशन वगैरह आपके पास नहीं है, कोई स्प्रे नहीं है, तब आप करें एक बहुत ही बढ़िया ट्रिक। इसके लिए सबसे पहले दरवाजे खिड़की आप खोल दें और जहाँ पर भी छिपकली आपको दिखे वहाँ पर आप फ्रिज का बिल्कुल ठंडा पानी आप उस पर डाल दें। फ्रिज का ठंडा पानी नहीं है, मटके का पानी है तो आप उसे भी इस्तेमाल करें। तो फ्रिज के बिल्कुल ठंडे पानी को अगर आप छिपकली के ऊपर डालोगे तो ठंडे पानी के कारण आप देखोगे छिपकली आपके घर से दूर भाग जाएगी। छिपकलियों को घर से दूर भगाने का एक और असरदार तरीका, इसके लिए हमें चाहिए दो नेप्थलीन बॉल्स। इसको हम बारीक पीस में कट कर लेंगे, फाइन पाउडर इसका हम बना लेंगे। इसके बाद इस नेप्थलीन बॉल्स का जो पाउडर है इसे आप थोड़े से ठंडे पानी में मिलाएं। इसी के साथ साथ हम इसमें मिलाएंगे एक बड़ा चम्मच सिट्रिक एसिड यानी कि नीम का फूल, जो हम ढोकला वगैरह फुलाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। यही एक बड़ा चम्मच सिट्रिक एसिड हम इसमें मिलाएंगे। इसी के साथ साथ सबसे लास्ट में हम इसमें मिलाएंगे डेटॉल। जी हाँ, घर में जो एंटीसेप्टिक डेटॉल लिक्विड होता है उसका भी एक बड़ा चम्मच हम इसमें मिलाएंगे। इन सभी चीज़ों को पानी में आप अच्छी तरीके से घोल दें। अब इस तैयार मिश्रण को आप किसी स्प्रे बॉटल में भरकर जहाँ पर भी आपके घर में छिपकली आती हो वहाँ पर स्प्रे करें। इस सॉल्यूशन में जितने भी चीज़ें हमने मिलाई है काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्मेल वाली है, काफ़ी असरदार है। इसी के कारण जहाँ पर भी आप इस स्प्रे को स्प्रे करोगे तो आप देखोगे कभी भी उस जगह पर फिर से छिपकली बिल्कुल भी नहीं आएगी। ये उपाय तो हमने देखे घर से छिपकलियों को दूर भगाने के लिए, लेकिन घर में छिपकली आए ही नहीं, इसके लिए आप घर को हमेशा साफ सुथरा रखने की ज़रूर कोशिश करें। इसी के साथ साथ छिपकली घर में ना आए इसके लिए घर में जगह जगह पर आप इस तरीके से मोर पंख भी ज़रूर लगा कर रखें। मोर पंख लगाने से हमारा घर और भी सुंदर दिखता भी है। और क्या आपको पता है कि छिपकलियाँ मोर पंख से काफ़ी डरती है, इसी के कारण मोर पंख लगाने से एक भी छिपकली हमारे घर में नहीं आती है।
तो अगर आप भी छिपकलियों से परेशान हैं तो घर में ही मौजूद चीज़ों से बनाए हुए ये सारे तरीके आप भी ज़रूर इस्तेमाल करें, जिससे छिपकलियाँ आपके घर का रास्ता ही भूल जाएंगे। और मेरे आज की ये मेहनत अगर आप तक पहुंची होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। इसमें से कौन सी टिप आपके लिए नई और यूज़फुल रही हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अगर अब तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। सब्सक्राइब बटन के आगे एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।